आपकी जो एम है एम्बीशन से उसको बदलोगे ना तो कहीं नहीं रहोगे अक्सर लक्ष बदलने वाले लोग भटकते हुए मिलते हैं और उनका कोई किनारा नहीं होता है तो इसलिए हमेशा ये चीज़ आप जो भी शुरू करें एक लक्ष बनाएं एक एम्बीशन से और मेरे बाबु जी अभी भी कहते हैं और मैंने अपने गुरूँं से यह सीका कि बाप लक्ष एक ही होना चाहिए जिद एक ही होना चाहिए अगर आपको इतना confidence नहीं था है इसलिए research कीजिए अपने एम को चुनने के पहले लेकिन एक बार जो बन गया तो बढ़ चले हैं वो कदम अब रुकींगे नहीं तो बस वैसा attitude होना चाहिए कि हम तो घर से निकले ही थे बांद कर सरपे कफन जा हतेली पर लिए जो बढ़ चले हैं ये कदम अरे जिन्दगी खोदे अपनी महमाम मौत की महफिल में है सरफरोशी की तमन्ना अब हमारे दिल में है वो attitude कहा है जवानो यार वो जवानी में रवानी कहा है इस हुमर में जो बना लिया एक बार एम बना लिया उसके लिए म एक दिन बॉलर बनना है दूसरे दिन बैट्समें तीसरे दिन साइंटेस्ट चौते दिन डॉक्टर लल्ला कुछ नहीं बनोगे कंफ्यूस बनोगे जूते पढ़ेंगे घर में भी और बाहर भी एक एम बनाओ और बस उसकी तरफ बढ़ते जाओ रोज महनत करना सबूरी है दोस्त क्योंकि बगएर महनत के आप मिलता है शॉटकाट हाँ शॉटकाट से आप खुश रजाएंगे थोड़े समय के लिए याद रखना शॉटकाट कभी भी मन्सिल तक नहीं पहुचाता है घूम फिर कि आप फिर से highway पे आजाओ फिर बोलोगे कि टाइम वेस्ट होगया इसलिए वन सिंगल एम रोज छोटी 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 एम बनाओ प्रॉब्लम यह कि एक ही दिन में आप कुछ नहीं बन सकते हैं लेजंड कोई पैदा नहीं होता है दोस्त उसको बनने के लिए बहुत सिंपल सी बात है नोबड़ी बिकम्स जेनरल विदर निटी दर इस जर्णी इन्वाल विन दाट और यूफ तो गो तूट जर्णी उस जर्णी की इस्जत होती है तो अपनी खुद की इस्जत कीजिए उस जर्णी की इस्जत कीजिए और अगर सलाह चाहिए ना एम लेने के लिए माबाप से बड़ा कोई नहीं क्योंकि वो सिर्फ जिन्दगी में ऐस बड़ा है एक बड़ा भाई समझले चोटा भाई समझले जो भी समझले अपने लक्षित पर खुद को भरोसा करना बरट तू अपनी कउंचिंस होती है आपको जानते हैं उनसे discuss कीजिए और याद रखे अपने passion को आपको जिस चीज में मन लगता है ना घरवालों से लड़ाई मत करो convince करो बात करो उनसे क्योंकि जो एक passion है ना वो सिर्व आप जानते हो और अगर आप अपने घरवालों को convince नहीं कर पा रहे हो आपके conviction में कमिये आप दुनिया को क्या convince करोगे इसलिए सब अगर agree होंगे आप सेम पेश पर होगे आपको मदद चाहिए emotional support चाहिए अपने घरवा पहला उन्हें हमेशा से वही बनना था आज वो जहां पर है उन्हें अपने roots नहीं बदले दूसरा उन सब में एक चीज़ बहुत कॉमन थी वो सभी बहुत discipline लोग थे और रोज रोजाना वो अपनी छोटी-छोटी मेहनत करते थे उस लक्ष की तरफ बढ़ने के लिए इसल बाबा बंज्या होगे तिलक लगा के सॉरी मैं किसी religion की बात नहीं कर रहा हूं लेकिन पीर फकीर हो बाबा बनने से कुछ नहीं होने वाला यार सिवलाइज हो यहां पर हो आपके माबाप के साथ रहकर फोकस रहो ना रोजाना आपको अपने आपके लिए 8 गंटे देना ब की ताइम कम पड़ जाता है दुनिया में जितने बड़े लोग हुए ना 24 गंटे ही थे सबके बास 32 गंटे 36 गंटे 40 गंटे 40 गंटे वाले आदमी से मैं तो मिला नहीं तो ठीक है आपको टाइम मैनेजमेंट करना पड़ेगा ठीक है आप जितने बज़े उठते हैं वो बहुत सिंपल सी चीज है जब ट्राफिक होता है ना तो हॉन बजाने से कुछ नहीं होने वाला और ना आप उलके जा सकते हो स्पाइडर में असल में नहीं होते दोस्त और अगर उलके जाओगे तो चालान भी लगेगा पिटाई भी पड़ेगी तो ट्राफिक को दोश मत कोशिश ये करो कि पहले निकलो वक्त से पहले जब आप निकलेंगे तो आप जगहे पर पहुंच जाएंगे टाइम मैनेजमेंट हर चीज कर टाइम डिसाइड करना पड़ेगा आपको बस टाइम डिसाइड कीजिए आगे बढ़िए और कंप्लेंस कम कीजिए सिपाहियों क को अपने लक्ष का पता होता है बिइंगा सिंबल सन अफ इस मदरलेंड आप रस्पॉंसिबिल्टी ती स्पीक अबाउट आर सोलजर्स जो सबसे यादा महनत करते हैं बहुत सिंबल्स है ना एक टास्क दिया जाता है चाहे वो बंकर बनाना हो चाहे वो राशन लाना हो चा चोटे चोटे लक्ष बनाईए और उन चोटे चोटे लक्षियों के लिए रोज रोजाना चोटी चोटी महनत कीजिए एम को सीधा रखे और बेज़जती होना बहुत जरूरी मैं हमेशा कहता हूं जब बेज़जती होती है ना तो अंदर एक आग जग जाती है और उस आग की दम पे ही आप करते हो तेज भागने के लिए आग की जरूरत है रॉकेट को देख लेना कभी नीचे आग लगी होती हो इसलिए इतना तेज भागता है सो बेज़दी बस एक बात याद रखना कभी न कभी कहीं न कहीं आपको काम करना पड़ेगा अपने लिए क्योंकि आपके माबाप की या आपके रिलेटिव ने कभी न कभी कहीं न कहीं कुछ ऐसा कहा होगा जो बेज़द किया होगा उस बेज़दी को याद करना वो पावर देती है हमें एक फियर होना चाहिए वो डर होना चाहिए हमें कि यार अगर मैं कुछ नहीं कर पाया तो मेरी फैमिली के लिए मैं responsible हूँ अपने परिवार के लिए उस बेज़दी को सहन करो और उन सभी लोगों को जिनने आप पर आपकी मांदारी पर शक्किया है आपके parents की परवरिश पर शक्किया है उनको साबित करो कि वो गलत थे और आपकी परवरिश बहुत अच्छी थी उतार चड़ाओ जंदगी में आना जरूरी है हमारी हां कहीं पढ़ाता कि हार्ट-बीड जो है न वो भी ऐसी चलती है तो डरो मत उससे, धीरे-धीरे हमें चलना है, मैंने एक ट्रक के पीछे बहुत सालों पहले पढ़ा था, कि धीरे-धीरे चलेंगे, तो बार-बार मिलेंगे, और अगर बहुत तेज चलेंगे, तो हरे द्वार मिलेंगे, तो याद रखना, हमें धीरे-धीरे चलना है, और पहले मंडे करेंगे चोटे-चोटे एम बनाएंगे जब confusion हो parents के पास जाओ अरे हर दुनिया के हर शास्त्र में लिखा है even कुरान शरीफ में मैंने मेरे एक यार ने बताये था मुझे कि एक फरजंद की वाकात अपनी वालिदा के सामने वालिद वालिदा के सामने एक घाहिल परिंदे की होती है पैरों में जन्नत बताई गई है हर धर्म कहता है कि अपने माबाप के पास जाके सरेंडर कर दू कोई भी प्रॉब्लम हो मैं अगर आज आज आपके सामने खड़ाओं ना तो यह मेरे बाबुजी है यह मेरी माँ है सिर्फ उनके कारण ही खड़ाओं और उनकी वो परवरेश है उनकी वो चोड़ी-चोड़ी चीज़े है वो याद रखता हूं कोशिश करता हूं कि मेरे उस एक्स्पीरेंस है शायद आपका भला हो पाए और मेरे पिताजी के एक बड़ी अच्छी चीज़े जो सीखी थी कि बुरे वक्त में सिर्फ दो ही चीज़े काम आती है पहला अपने ही बाजूओं की ताकत और दूसरा अपनी ही अकल इसलिए मतलब क्या है इसका इसका मतलब यह है कि आपको अपना फिजिकल अपना बॉडी भी ट्रेंड करना है अपना माइंड भी ट्रेंड करना है और यह वो चीज़े हैं जो कम्प्यूटर पर बैटकर नहीं हो सकती है दोस्त धूप में जाना पड़ेगा पूरी जेनेरेशन को 93% अर्बन कल्चर में वाइटमिन D deficiency है क्यों क्योंकि धूप नहीं मिलती है नेचर दुनिया का सबसे बड़ा गुरू है तो जाईए जरा उसका भी मदा लीजिए और जब आप ट्रेंड होंगे ना लक्ष के लिए एक बाब उताईए आप बहुत successful बन गए उसके बात क्या करेंगे अगर उस success को लिटल माइक्रो नॉलेज जिसको मैं कहता हूँ उससे कभी किसी की मदद कर पाऊं ये है मेरा लक्ष बहुत सिंपल है कि मुझे दो चीजें करना है और जो मेरी जिद्धर में करके रहूंगा पहला भारत में हर महिला को आत्मरक्षा सर्वाइवल टेक्टिक्स आना जरूर है और कंपल सरी होना चाहिए कराटे जूटो ताइकोंडो मार्शल आर्स की बात नहीं कर रहा हूं मैं बात करो सर्वाइवल टेक्टिक्स हाउट यूज अवेलेवल असेसरी और उसका उप्योग करके बचना कैसा हर महिला को आना चाहिए हर बच्ची को इंडिया में आना फियर वो कल्चर है इंडियन मिलिटरी ट्रेनिंग का मज़ा आएगा फिर मुझे आपसे बात करने की भी जरूरत मी नहीं रहेगी कोशिश करेंगे कि आप और हम मिलकर कुछ अच्छा कर सकें इस राश्ट को राश्ट क्या है दोस्तों कुछ चंद लकीरे नहीं राश्ट क कीजिए यह मैं आपसे बहुत एक भाई के तौर पर रिक्वेस्ट कर रहूंगी अपने काम को बैस कीजिए देश खुट तरक्की करेगा जैहिंद वंदे मातरम इंकलाब संदाबाद भारत माता कीजिए